Hello students, welcome to PVRstudy. जीत की खातिर जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। ये आसमां भी आएगा ज़मीं पर, बस आपके इरादों में जीत की गूंज चाहिए। और इस जीत की गूंज को ऐसे ही बनाए रखना और मेहनत करते रहना। चलिए शुरू करते हैं आपका चक्रवृद्धि ब्याज का आज का आपका अगला क्लास। क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, दिमाग थोड़ा सा घुमाना पड़ेगा, बाकी सब चीज़ें वैसे ही करनी है। कह रहा है कि पच्चीस हज़ार रुपये के मूलधन का, मूलधन मीन्स प्रिंसिपल अमाउंट, बारह परसेंट वार्षिक दर से आठ महीने में मिश्रधन क्या होगा। लेकिन ये भी कह रहा है कि ब्याज जो है वो प्रति चार माह पर देय है, ब्याज चार माह पर देय है। इस बात को विशेष ध्यान रखना, ये चार माह वाला लफड़ा है। ऐसी स्थिति में हम ये ट्रिक या सूत्र लगाएंगे, यहाँ पे समझिए। यदि पी धनराशि को टी वर्षों के लिए आर परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से एन महीने पर दिए हो तो, तो क्या करते हैं हम, A equal P one plus, यहाँ पर याद रखना जो दर होगी उसको एन से भाग कर देंगे और जो समय होगा उसको एन से गुणा कर देंगे, बस। अब यहाँ एन क्या होगा सवाल ये उठता है। देखो लिखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ये हमारा पी दिया है मूलधन है, ये हमारा आर दिया है भैया, और ये एन का मतलब ये है, ठीक है, जितने माह का पूछेगा। चलिए ए हमें निकालना है, यहाँ से हम करेंगे, इधर थोड़ा खिसका लेते हैं, ये पच्चीस हज़ार है, इसको ऐसे रख देंगे, ध्यान से समझना, प्यार से समझना। और ये P का मान हो गया, अब वन प्लस are, are का मान कितना है, बारह है, बारह, और ये कितना है भैया, यन। देखो यहाँ पर एक चीज़ आपको ये समझना होगा कि यन का मतलब तो चार है ना, तो हम क्या चार रख देंगे यहाँ पर। देखो यहाँ पर यन का मान चार नहीं रखना है, इस बात को आपको ध्यान देना है। ये यन का मान मैंने आपको बताया, लेकिन इसको ऐसे नहीं रखना, आपको ऐसे समझना है। कह रहा है कि प्रत्येक चार माह, चार माह पर ब्याज दिए हैं, तो ये बताओ भैया एक साल में, और सारे हिसाब तो एक साल में हो रहे हैं, ये महीना में है ना, तो आप मुझे ये बताओ, यहाँ पर छोटा सा मैं समझाने की कोशिश करूँगा कि एक साल में बारह महीना होते हैं ना, बारह महीना होते हैं ना, तो अगर उनको चार चार महीना में हम बांटेंगे तो कितने पार्ट होंगे ये बताओ। अरे वैसे जैसे आप पढ़े हो कि एक साल में दो छमाही होती है, हाँ, एक साल में दो छमाही होती है, एक साल में चार तिमाही होती है, वैसे एक साल में तीन चरमाही होती है, लेकिन ये चरमाही बोलते नहीं, ऐसा कुछ बनता नहीं है, ठीक है, नौ माह का होता है उसे नौ नमाही नौ माही बोलते हैं। तो आपको ऐसे समझना है कि एक साल में कितने चार माह होंगे, तो एक साल में तीन चार माह होंगे ना, तीन।
बात समझ में आया ना? तो हम हर जगह एन का मान तीन यूज करेंगे, इस चीज़ को यहाँ पर विशेष ध्यान रखना, नहीं तो यहीं गड़बड़ा जाता है। ठीक है, समझ में आया ना? जैसे हम पढ़ते हैं कि एक साल में तीन क्या होता है, चौमाही होती, जान लो बस। एक साल में दो छमाही होती, एक साल में चार तिमाही होती, वैसे तो यहाँ पर हम आर का मान तो बारह रख दिए, ठीक है, एन का मान हम तीन रखेंगे और नीचे ऐसे हंड्रेड करेंगे जैसे भी था। ऊपर क्या है, टी, टी का मतलब समय, याद रखना आठ महीना बोल रहा है, हर जगह हम सब ईयर में निकाल रहे हैं, तो एक महीना में कितना साल, भाई ऐसे पढ़े हो कि एक साल में बारह महीना, क्यों एक साल में बारह महीना ना, तो एक महीना में कितना साल, एक महीना में एक बटा बारह साल होता है, याद रखना, एक महीना में एक बटा बारह साल। फिर आठ महीना में, आठ महीना में आठ बटा बारह साल, यानी हम टी का मान आठ बटा बारह रखेंगे, याद रखना। ठीक है, इस चीज़ को यहाँ पे समझना है, चूंकि ये बेसिक मैथ तो है नहीं, बेसिक कंसेप्ट तो आप सीख ही लिए हो। तो टी का मान आप रखोगे आठ बटा बारह और एन का मान क्या रखेंगे, तीन, जो अभी आप पढ़े हो। ठीक है, समझ में आई ना बात? चलो तो भैया आगे बढ़ते हैं हम। ए बराबर ये पच्चीस हज़ार ऐसे का ऐसे ही रहेगा, इनको काट देंगे तो ये चार आ जाएंगे। अब ये सौ कम सौ चार, मतलब कुल मिला के एक सौ चार बटा सौ हो जाएगा, समझ गए ना। और ये तीन से कटेंगे, तीन चौक बारह, ये चार से कटेंगे दो, फाइनल में दो आएगा, यानी इनकी घात दो लगेगी। अब हम इनको ऐसे कुछ लिख सकते हैं, आ, नीचे थोड़ा नहीं दिख रहा होगा तो मैं अभी दिखा दूंगा, हैरान नहीं होना, नीचे अभी कैमरा कर दूंगा, नहीं दिखेगा तो बस कुछ सेकंड रुकिए। इनको दो बार आप गुणा करोगे तो ये एक सौ चार बटा सौ और ये एक सौ चार बटा सौ बन जाएंगे। नीचे दिख रहा है कि नहीं? नहीं दिखेगा तो बता देना, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। चलिए अब इनको हम हल करते हैं और आगे। अब ध्यान देना, गुणा भाग आपको आता है भैया, दो जीरो से दो जीरो यहाँ से ले लो, इनको काट दो, ये खुश हैं। इनको आप पच्चीस से काटो, पच्चीस चौका सौ, इनको पच्चीस से काटोगे बाबू तो पच्चीस से कम पच्चीस, जीरो दस, ठीक है। अब इतने में कोई झंझट नहीं ना। देखो ये दस ऊपर है, याद रखना, ये चार नीचे है, ठीक है। अभी इनको दो से काट सकते हैं, दो दूना चार, दो पंचे दस। अब नीचे दो आ गया है, ये दो अब ऊपर से कट सकता है, ये दो पंचे दस, बावन आ गया। फाइनल में जो बचा इनको बटोर के इधर साइड ले चलो। यहाँ पर ऊपर देखो, याद रखना पाँच बचा है, अब नीचे कुछ नहीं बचा, चूंकि दो जो बचत रहा था वो भी कट गया, नीचे कुछ नहीं बचा। पाँच इसमें बचा है, इसमें एक सौ चार बचा है, हाँ इसमें बावन बचा है, ठीक है। इन सब का आप गुणा करोगे तो आपको पता है, मैं ज़्यादा स्टेप ना बढ़ाऊं, पाँच दूना दस और पचम पच्चीस एक छब्बीस, ये इतना बन रहा है। इनका गुणा करोगे सत्ताईस हज़ार चालीस आएगा। अब कहो ये गुणा कैसे कर लिए, तो गुणा करना आपको आना चाहिए, जोड़ घटाना गुणा भाग। बेसिक मैथ नहीं आता तो आप जीरो लेवल पढ़िए, इसमें सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है। अगर कोई डाउट है तो अभी भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।
पूरा सवाल को एक नज़र में कवर करिए, ऊपर भी दिख रहा है, सब कुछ दिख रहा है, जल्दी करिए, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद फिर हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। बहुत जल्दी करिए, वेरी फास्ट, टाइम बहुत कम है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो को रोक करके लिखिए। एक बात और, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो PVRstudy को सब्सक्राइब करें और हमें फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे हर जगह फॉलो करें, जिससे कि आप अपडेट रह सकें। ये तो हो गया। एक सवाल आपके लिए होमवर्क है, इसको आप लोग ट्राई करना प्रैक्टिस के लिए। इसमें पी का मान टू थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड दिया, बीस हज़ार दिया है, आर का मान दस परसेंट दिया है और समय जो दिया है नौ माह, ठीक है, नौ माह दिया है। नौ माह का हमें क्या निकालना है, चक्रवृद्धि मिश्रधन निकालना है, लेकिन याद रखना ब्याज आठ माह पर दिए है। अभी अभी मैंने क्या किया था, अभी अभी मैंने इसी तरह का सवाल आपको बताया था। यहाँ पर जो यन का मान निकालोगे क्या होगा आपको पता है, समय आपका हो जाएगा ये नौ बटा बारह, टी का मान नौ बटा बारह हो जाएगा, याद रखना जब वहाँ रखने लगोगे, ठीक है, माह में नहीं रखोगे। और जो यन है वो यन क्या होगा आपको पता है, यन हो जाएगा भैया, आपको ये सोचना है कहाँ गया वो, आठ माह पर दिए है, हाँ ये आठ बटा, अरे ऐसे समझ लो एक साल में कितने आठ महीने होंगे, वैसे करना है। जैसे उसमें किया था आपने बारह बटा चार किया था, वैसे ये बारह बटा आठ करोगे बस, यन का मान बारह बटे आठ, ठीक है, याद रखना। चलो इससे करके फिर मुझे बताना, हल करोगे आ जाएगा। अगला सवाल आपके लिए है, ये नया टाइप है, तीसरा नंबर, ध्यान दीजिए मैं इसको बताऊंगा। कह रहा है कि यदि पाँच हज़ार रुपये पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट और साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट का जो डिफरेंस है, अंतर है, वो मात्र बत्तीस रुपये है। तो पूछ रहा है कि ब्याज की दर क्या होगी, तीन परसेंट, सात परसेंट, नौ परसेंट, आठ परसेंट। जल्दी से कमेंट करके बताओ भाई। अरे यार नाम लेने में क्या रखा है, कुछ लोग डंडा किए नाम नहीं ले रहे हो, मेरा नाम नहीं ले रहे हो, कौन सा बड़ा काम कर दियो जो आपका नाम लिया जाए, कौन सी जीत हासिल कर लियो, अरे सिलेक्शन हो जाएगा आपका, दुनिया नाम लेगी आपका। चलिए देखो, इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूं। यदि पी धनराशि पर दो वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर डी है तो आर बराबर होता है, क्या होता है, इसको मिटा के मैं आपको लिख के दिखाता हूं, ठीक है। चलिए साइड में देखिए आर बराबर लिख लिए, चलो ये आर इक्वल हो जाएगा आपका डी अपान पी और हंड्रेड का स्क्वायर अंडर रूट में। ये फार्मूला होता है, ट्रिक होती, रट लेना, याद कर लेना। चलो अब क्या करोगे, बेसिक फंडा लगाओगे तो बहुत बड़ा लगेगा, याद रखना, ऐसे ही रखना है। <clears throat> अंतर, यहाँ डी क्या है, अंतर है, डिफरेंस थर्टी टू है, याद रखना, ठीक है, थर्टी टू। पी का मतलब क्या है, प्रिंसिपल अमाउंट मूलधन पाँच हज़ार इंटू हंड्रेड का स्क्वायर, हंड्रेड का ये स्क्वायर, ठीक है, इसमें कोई झंझट नहीं। चलो आर बराबर, इनको अगर हम थोड़ा और आगे बढ़ाएं तो आपको मिलेगा कि बत्तीस बटा ये पाँच हज़ार और गुणा ये सौ और गुणा सौ, क्यों भैया यही तो होगा, यही होगा ना बाबू।
बस हो गया, हो गया, कोई बड़ी बात नहीं। अब देखो आप एक काम करो, दो जीरो से दो जीरो काट दो, एक सौ तो गया, बर्बाद हो गया। एक जीरो से एक जीरो इसका काट दो। फाइनल में अगर मैं बात करूं तो इसका आठ परसेंट आएगा। कैसे आया? आप कहोगे इतना शॉर्ट काहे कर दिया आप? बत्तीस का दस में गुणा करोगे तीन सौ बीस होगा, तीन सौ बीस को पाँच से भाग करोगे चौंसठ आएगा, चौंसठ का वर्गमूल करोगे आठ आएगा। समझ में आया ना? ये ट्रिकी मैथ है, बेसिक नहीं है कि मैं एक एक स्टेप बताऊं। अगर आपको बेसिक नहीं आती बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, आप कमेंट करना, आपको जीरो लेवल मैथ प्रोवाइड की जाएगी। वहाँ मैं इसको निचोड़ निचोड़ के फैला फैला के दिखाऊंगा, एक एक स्टेप दिखाऊंगा, एकदम एक्सपेंड करके कैसे कैसे होता है। लेकिन ये कंपटीशन वाला पढ़ोगे तो आपको ये चीज़ें और शार्ट करनी चाहिए। जो या मैंने इतना फैलाया तीन अंक ना, तीन इसको नहीं करना था, एक के में कर लेना था, तभी एग्जाम निकलेगा कंपटीशन का, ठीक है ना। चलो लिख लो, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। इसी तरह से एक सवाल पहले आप लोग भी करेंगे। चलिए, हाँ भाई आप लोग भी करोगे। पाँच हज़ार, ये दो वर्ष ऐसे ही रहने दो, अक्सर इसी पे पूछा जाता है। अगर यहाँ पर आपका अंतर कुछ और हो जाए, क्या हो जाए, अ, जैसे मान लो कि दो सौ पचास हो, नहीं बत्तीस हो, चलो बत्तीस हो, तब ये बताना क्या आएगा। बस केवल मैं एक ही चीज़ बदलाऊं, बत्तीस पच्चीस, मतलब पहले बत्तीस था ना, ठीक है। बता लोगे ना कितना आएगा? दर बताओ जल्दी से फटाफट, हो गया। अच्छा बता लिए तो एक काम करो, पंद्रह हज़ार यहाँ कर लो, इसको पच्चीस ही रहने दो, इसको अभी बताओ। मैंने यहाँ पर इसी तरह के तीन सवाल करवाए, याद रखना। एक मैंने लगाया है, दो मैंने आपको दिया है। एक में मैंने पच्चीस रखा था, यहाँ पाँच हज़ार था, दूसरे में मैंने यहाँ पर पंद्रह हज़ार रखा, यहाँ पर पच्चीस, और बाकी चीज़ें वैसे हैं। करके देखना और फिर बताना, इस तरह के और भी प्रैक्टिस कर लेना। उसके बाद फिर हम अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। ध्यान देना और पूरा क्लास देखना, बिल्कुल बीच में नहीं जाना। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो सेशन को लाइक नहीं किया है तो भैया आपकी जिम्मेदारी है, अगर आप अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाएंगे तो ये आपकी गलती आप झेलेंगे। तो अपनी जिम्मेदारी निभाइए, लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करिए अगर आप इसे यूट्यूब पे डेमो देख पा रहे हैं तो। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, ध्यानपूर्वक देखना और बीच में कहीं नहीं जाना, बहुत ही आसान है। देखिए इस तरह का मैं आपको एक ट्रिक बता दूंगा, एक टॉपिक बता दूंगा, आप सारे सवाल कर ले जाओगे चुटकियों में। कह रहा है कि किसी धनराशि पर बीस परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष के जो साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर है वो अड़तालीस रुपया है, तो वो राशि बताइए। मतलब इनको यहाँ पर मूलधन निकालना है, मूलधन प्रिंसिपल अमाउंट बताना है कितना होगा। कौन सी ट्रिक लगाओगे? देखिए समझिए, ट्रिक मैं बता रहा हूँ। ये ट्रिक ऐसी होती है कि यदि पी धनराशि पर, यदि पी धनराशि पर आर परसेंट वार्षिक दर से, आर परसेंट वार्षिक दर से, और क्या कह रहा है आगे, एन वर्ष का कि दो वर्ष का, यहां पर तो भैया दो ही लिखा है, लेकिन उसको कैसे बनाएंगे, यन नहीं बनाएंगे, उसको दो ही रहने देंगे, ठीक है। यदि किसी धनराशि पे, इसको ऐसे ट्रिक बनाएंगे कि यदि पी धनराशि पर आर परसेंट वार्षिक दर से दो वर्षों के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर डी रुपया है, डी, तो ट्रिक क्या होती है बच्चा, यहाँ पे देखो, यहाँ से पी बराबर हम ऐसे कुछ निकालते हैं। यहाँ पर जो डी है ना, ये डी इंटू हंड्रेड का स्क्वायर और अपान आर का स्क्वायर, ये ट्रिक लगा देते हैं, बस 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 आ गया। कुछ भी हो इस तरह का, ये ट्रिक लगा देना। चलिए पी का मान हमें निकालना है, डी, डी मतलब डिफरेंस कितना है, फोर्टी एट रुपया है, हंड्रेड का स्क्वायर मतलब हंड्रेड इंटू हंड्रेड, और आर का स्क्वायर मतलब रेट कितना था भैया, रेट था बाबू बीस, तो मतलब बीस का स्क्वायर ना, यही तो होगा ना। काट दो ना फिर, रोका किसने है, ये बीस पंचे सौ, इनको भी काट दो बीस पंचे सौ, ये पचम पच्चीस, अरे गुणा कर लो, पच्चीस अट्ठे कितना होगा, हमें पता है कि पच्चीस नवैया कितना होता है, नहीं पता, पच्चीस दामा दो सौ पचास होता, पता है ना, पच्चीस नवैया दो सौ पच्चीस होता है, पच्चीस अट्ठे दो सौ होता है, तो पच्चीस अट्ठे कितना होगा, दो सौ का जीरो हासिल आया बीस, और पच्चीस चौका सौ और बीस एक सौ बीस, ये लो, हमें भाग गुणा नहीं आता था वो भी आने लगा, समझ में आया ना, कितना हो गया बारह सौ रुपये। इसमें से आप टिक्का मार दो, बी वाला ऑप्शन सही है, है ना, कितना आसान। देखिए अगर कोई भी टेबल वगैरह नहीं आता ना, उसको बनाया जाता है। हाँ ये आप लिख लिए ना, इस तरह का एक सवाल और लिख लो। चलो भाई लगे हाथ, बिल्कुल भी जाने नहीं देना मौका। ये बीस परसेंट कह रहा ना वार्षिक दर, ये जरूरी नहीं कि दादा बता के गए बीस ही परसेंट रहे। ये सवाल नंबर छः अब सात हो गया, पिछली बार मैंने एक नंबर नहीं बढ़ाया था ना, मैंने इकट्ठा बढ़ा लिया। ये दस परसेंट आ जाए और ये भैया बाईस आ जाए, तब इसका बताना। सभी बच्चे ट्राई करेंगे, क्वेश्चन बदल गया, ध्यान से पढ़ो, इसी पर आधारित है, घर से करना, खुद से करना, कुछ करो, मेहनत करना पड़ेगा, है ना। ये हो गया एक सवाल और, एक और बनाना इसी में, एक और बनाना, जितने अभ्यास करोगे उतना बेहतर होगा। इनका अंतर छियानवे रुपया है, यहाँ पर ये चालीस परसेंट ब्याज है। अब बताना, ये सवाल आठ हो जाएगा, मैं अगर चेंज नहीं करूँगा तो अगली बार डायरेक्ट नौ कर दूंगा। हो गया, चलिए लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, फटाफट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बिल्कुल कहीं नहीं जाना, बने रहना हमारे साथ। अगला टाइप की ओर आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना। नेक्स्ट टाइप क्या कहता है, कह रहा है कि यदि पच्चीस हजार रुपये की धनराशि का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्षों में साधारण ब्याज तथा चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना होगा, बताइए। इसमें देखो है तो एक ही फैमिली के क्वेश्चन, उसमें आपको आर निकालना था, इसमें आपको अंतर निकालना, इसके पहले में कुछ और निकालना था, तीनों अलग अलग प्रकार के हैं, हैं लेकिन एक दूसरे से संबंधित ना। इसकी ट्रिक क्या होती मैं आपको बता रहा हूँ। यदि पी धनराशि का आर परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से एन वर्ष, और सॉरी एन नहीं आप तीन लिखोगे, हाँ तीन वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर अगर ज्ञात करना है तो आप यहाँ क्या लगाओगे पता है? देखो साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर, अंतर मतलब डिफरेंस, इसके लिए ये ट्रिक लगाओगे। आ, चलो लिखो डी इक्वल, चलो फटाफट लिखो डी इक्वल पी आर, और यहाँ पर क्या करोगे आपको पता है, तीन सौ प्लस आर, हम्म ठीक है। चलो भैया ये ट्रिक है कि नहीं? हाँ तीन सौ प्लस आर, नीचे क्या होगा, नीचे हंड्रेड और स्क्वायर नहीं क्यूब, चूंकि तीन साल का, ये हंड्रेड का क्यूब, ठीक है। चलो लिख लो, जल्दी करो इसको, फटाफट नोट करो, इसमें कोई गड़बड़ होगा तो बता देना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ठीक है। हो गया ना, चलिए आगे बढ़ें। सारे मान रख दीजिए, यहाँ तीन की बात हो रही ना, यहाँ तीन सौ हो गया, यहाँ तीन हो गया, ठीक है। हाँ यहाँ भी तीन रहेगा आर पे, याद रखना ये तीन कहाँ कहाँ रहेगा। मान रखिए, पी का मान पच्चीस हज़ार, आर का मान कितना है दस परसेंट बोल रहा था तो दस का क्यूब, और तीन सौ प्लस ये आर का मान दस, नीचे क्या जाएगा इसका क्यूब हो जाएगा। नीचे मैं इसको हल करूंगा, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, याद रखना। ये पच्चीस हज़ार, ये एक हज़ार हो जाएगा क्यूब करोगे तो, और ये गुणा हो जाएगा तीन सौ दस, नीचे हो जाएंगे भैया ये दस लाख, हाँ छः जीरो हो जाएंगे, दो तीन चार पाँच छः, दस लाख। जो जो सुनना उन्ना कट रहा है काट दो फटाफट, आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा दौड़ के। कह रहा है कि ब्याज का अंतर कितना होगा, आपसे अंतर पूछ रहा है ना भैया, चलो कर लो, कोई बड़ी बात नहीं। ये लो तीन जीरो मैंने यहाँ निपटा दिया, तीन जीरो यहाँ से भी ले लो, इनको भी ये मैंने निपटा दिया, सब कट गए। पच्चीस का गुणा करना बाबू तीन सौ दस में, चलो कर लेता हूँ, जीरो उतार लिया, पच्चीस एक कम पच्चीस, हासिल आया कितना दो, पच्चीस तिया पचहत्तर, दो सतहत्तर, कितना सतहत्तर। लेकिन यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या? देखो अगर ध्यान दो तो यहाँ पे कुछ मिस्टेक हो रहा है मुझे लग रहा है। देखो यार यहाँ पे मिस्टेक ये हो रहा है क्योंकि यहाँ पे जो सात हज़ार सात सौ पचास आ गया ना, ये तो बहुत बड़ी राशि आ जा रही है, अंतर इतना अंतर हो ही नहीं सकता है। मैं बताऊं कहाँ पे गड़बड़ है, ये ट्रिक जो है यहाँ से यहाँ पे घात दो रहेगी यार, सॉरी इसके लिए, ठीक है, दो घात रहेगी। तो ये चूंकि ट्रिक मैंने अभी भी बनाया था, ये मैंने देखा भी था कहीं, लेकिन मुझे थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा था, इस वजह से ऐसा हो गया, ठीक है। तो ये दो घात रहेगी बाबू, तो ये केवल सौ बनेगा, क्या बनेगा, केवल हंड्रेड बनेगा, ठीक है। तो जो आपके ये सब जीरो जीरो कट गए ना, एक जीरो अब यहाँ ऊपर कम हो जाएगा तो ये जीरो भी इसी में निपट जाएगा, मतलब ऊपर जीरो बचेगा ही नहीं, तो ये आपका इतना रुपया हो जाएगा। ये करेक्ट आंसर है, समझ में आया ना। तो ये ट्रिक आपको याद करना है, डी इक्वल पी आर का स्क्वायर तीन सौ प्लस आर नीचे हंड्रेड का क्यूब, ठीक है। समझ में आ रही ना बात। किस तरह के सवाल होंगे, जब पी राशि का आर परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष में साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पूछेगा तो आप इसका प्रयोग करेंगे। सवाल नंबर दस इसी में कर लो।
ये दस परसेंट जहाँ पर है यहाँ पर आप पंद्रह परसेंट कर लीजिए, दसवां नंबर हो गया। इसको करके मुझे बताना। अरे ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिया जाता है परीक्षा में, जो आपके अध्यापक भर्ती परीक्षाएं होंगी, इसमें कुछ अदला बदलाव नहीं करते, गिनती भी वही आ जाती है, लेकिन हाँ तैयार रहना चाहिए, ठीक ना। टाइम की बाध्यता होगी परीक्षा में, इतना टाइम नहीं मिलेगा। अब पच्चीस सौ रुपये की धनराशि कर लो, सवाल नंबर ग्यारह हो गया ये, पच्चीस हज़ार की जगह पच्चीस सौ। अब इसको करके बताना दोनों क्वेश्चन, ठीक है ना। तो आज की ये क्लास यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप उसे निसंकोच कमेंट करके हमसे शेयर कर सकते हैं। हाँ, चलते चलते आपको एक बात बता दें, अगर आप इस क्लास को डेमो के रूप में यूट्यूब या फेसबुक पर कहीं देख पाए और आप चाहते हैं कि पूरा कंप्लीट क्लास आप जल्दी से जल्दी पढ़ लें, तो उसके लिए आप PVRstudy app download करिए, वहां से जाके कोर्स को ज्वाइन करिए, जिससे कि आप जल्दी से जल्दी पूरा कोर्स प्राप्त कर सकें। और हाँ, ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप इंक्वायरी कर सकते हैं, इस पर आप सुबह दस से शाम छः बजे के बीच फ़ोन कॉल भी कर सकते हैं, हमारे असिस्टेंट आपको सब कुछ बताएंगे। आज के लिए इतना ही। पूरा क्लास देखने के लिए आपको दिल से प्रेम पूर्वक कोटि कोटि धन्यवाद। मिलते हैं फिर अगली क्लास में इसी समय। अपना और अपनों का ख्याल रखना, मेहनत करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।